अजब महला रजब लोग भाई अजब महला रजब लोग कर भला हो बुरा तो सुनिए आज हम आपको कथा पढ़ने वाले दक्षिना पांडे की कथा सुनाएंगे एक दिन दिल से दयालू कथा पढ़ने वाले ब्राहमन दक्षिना पांडे एक जंगल से गुजर रहे होते हैं कि उन्हें एक साप की चीक सुनाई देती है जो छाडियों में फसा मदद मांग रहा था बचाओ, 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 बचाओ देखो, नीचे कटेली छाडिया है अगर बैकिरा और मेरा बदन सरा भी छिल गया तो चीटिया मुझे खा जाएंगी, मुझे बचा लो अरे अरे, घबराओ मत, घबराओ मत, हम तुम्हें बचाते हैं लो, इसमें लिपट जाओ, लिपट जाओ तुम शायद हमारा धन्यवाद करना चाहते हो इसमें धन्यवाद कैसा, यह तो हमारा फर्स था दन्यवाद, नहीं करना चाहता हूँ, मैं तो तुम्हें दसना चाहता हूँ अरे-अरे, यह क्या कर रहे हो, हमने तुम्हें बचाया है और तुम हमें ही काटना चाहते हो हाँ, क्योंकि आजकल बलाई के बदले बुराई ही मिलती है अईसा तुमसे किसने कहा? सभी नहीं, और जो सब कहते हैं, वहीं सच होता है अईसे कोई कहा ही नहीं सकता? तुम्हें मेरी बात का यकीन नहीं, तो तुम जिस से जाहो, उस से पूछ सकते हो दसने से पहले, मैं तुम्हें एक मौका दे सकता हूँ और वो गधे के पास पहुचते हैं, गधा दक्षिना की बात सुनकर कहता है नाग भाई सच कह रहे हैं, आज कल भलाई के बदले में बुराई ही मिलती है कैसे? अब मुझे ही देख लो, मैं पूरे दिन धोबी के कपड़े घर से तालाब तक लेके जाता हूँ उसके धुलने तक भूका प्यासा वहीं खड़ा रहता हूँ शाम को सुखने के बाद फिर पीठ पर लातकर घर लाता हूँ पर फिर भी मालिक मुझे राद भर मारता है और बरपेट खाना भी नहीं देता बताओ, मेरी भलाई के बदले कहां भलाई मिली? देखा, प्रूफ हो गया ना भलाई के बदले बुराई अब मैं तुम्हें बसूगा अरे अरे हमाई बात सुनो, इसके बात क्या सुनना? इसलिए तो लोग इसे गधा कहते हैं हम इनसानों में भी जब कोई बेवकूफी वाली बात करता है तो लोग कहते हैं क्या गधे जैसी बात करता है हमें एक मौका और दो प्लीज, हम किसी और से पूछते हैं ठीक है तुमने मेरी जान बचाने में बहुत मेहनत की है इसलिए मैं भी तुम्हारे साथ एक बार और मेहनत करूँगा बोलो, किस से पूछना है? वो देखो गाए, गाए हमाएं माता होती है, वो तुम्हें सच बताएगी और वो गाए के पास पहुँचकर अपनी बात कहते हैं तो गाए कहती है नाग भाई सही कह रहे हैं पांडे जी सही कह रहे हैं? कैसे? तूर क्यों जाते हूँ? मुझे ही देख लो मैं मेरे दूद वाले को मेरे बच्चे से भी ज्यादा दूद देती हूँ फिर भी मेरा मालिक मेरे जरा से हिल जाने पर डंडे मार मार कर मेरा बुरा हाल कर देता है मेरे पीछे के दोनों पैर बांध देता है और बूद बूद मेरा दूद निचोड लेता है मेरा बच्चा तक भूखा रह जाता है और खाने के लिए यहां सुखी घास के पास छोड़ जाता है देखा, बलाई के बदले बुराई, प्रूफ अब मैं तुम्हें डस सूँगा पीचे हटकर कोई वाइदा नहीं, मेरे डसनी से तो नहीं बच सकते सुनकर दक्षिना पांडे चिन्तित हो जाते हैं, के वो अब क्या करे? तब ही वहां से दादा जी गुजरते हैं, दक्षिना को देखते ही, वो पूछते हैं, तो दक्षिना उन्हें जल्दी जल्दी सब कुछ बताता है सुनकर दादा जी कहते हैं नाग सही कह रहे हैं दादा जी, यह आप क्या कह रहे हैं? हमने सोचा था आप हमें बचाएंगे आप तो नाग की ही तरफदारी कर रहे हैं तरफदारी की बात नहीं है दक्षिना बेटे जो सही है उसे तो सही कहना ही पड़ेगा तू तो जानता है मैं हमेशा सच का ही साथ देता हूँ देखा तुम तो इन्हें जानते हो ना कि ये सच का साथ देते हैं प्रूफ मिल गया अब मैं तुम्हें डसूगा मैं आपके बात नहीं मान सकता दादा जी आप मुझे भी समझाओ कैसे चलो आखरी बार तुम भी समझा दो लेकिन इसके बाद मैं तुम्हें डसी बगैर छोड़ूगा नहीं कितना भी भाग लो अरे मैं भागने ही नहीं दूँगा पकड़ के रखूँगा तुम आराम से डसना ठीक है लेकिन प्रूफ देने के लिए तुम्हें मुझे पूरा वाक्या दोबारा दिखाना होगा लेकिन उसके बाद कोई बहाना नहीं मैं इससे दस्सूगा कहा ना मेरा वादा है उसके बाद मैं खुद इसे पकल कर रखोंगा लो अब ही से पकल लिया है अब ठीक है ना अब तुम पूरा वाक्या मुझे दिखाओ तो मैं प्रूफ दूँ ठीक है, आओ मैं बताता हूँ वो पूरा वाक्या क्या हुआ था और नाग दादा जी को लेकर उसी जाड़ी के पास पहुचता है देखो, वो जो सामने कटीली जाड़िया है उसके उपर के चिकने पत्थर पर एक चिड़िया बैठी थी मैं उसे खाने गया अरे, ऐसे तुम मैं समझ नहीं पाऊंगा मैं बूरा हूँ ना, अब कहां थी चिड़िया और तुम कहां से गए, कैसे गए अभी बताता हूँ यहां से मैंने इस पत्थर पर बैठी चिड़िया देखी मैंने उसे खाने के लिए उस पर चंप मारी अरे, अरे, मैं तो फिर से फस गया बचाओ, बचाओ, मुझे बचाओ वरना मैं कटिली जाडी में गिर जाओगा मेरा बदन छिल जाएगा तो चीठिया मुझे खा जाएगी अरे नाग भाई, तुमने सही कहा था भलाई के बदले बुराई तुमने मुझे ये पूरा वाक्या दिखाने की भलाई की और उसके बदले मैं तुम्हें ना बचाते हुए बुराई कर रहा हूँ लेकिन एक बात याद रखना भलाई के बदले भलाई ही अच्छी लगती है पर तुम जैसे कुछ लोग नहीं मानते तो उनकी भलाई के साथ बुराई ही होती है